नमस्ते सभी को तो सुबा के सत्र में अभी हम अभ्यास एक पर ध्यान दे रहे हैं और उसमें अभी हम लोग स्केफ वन पर चर्चा कर रहे हैं अभ्यास एक में हम स्वयम गोरा स्वयम को देखने का भ्यास कर रहे हैं में ये बात निकल कर आई थी कि स्वेम की और जब ध्यान देते हैं, अपनी कल्पना शिल्ता पर ध्यान जाता है, इस टेप बन में हम अपनी कल्पना शिल्ता को ध्यान दे रहे हैं, बिना उसको बदलने का प्यास किये, बिना उसको रोकने का प्यास किये, बिना उसको अपनी विचार चल रहा है उस विचार के धार पर कुछ आशा बनी हुए तो यह भाव उठात इच्छा विचार और आशा इन सब को जोड़कर कलतना शिल्ता कह रहे हैं अब इस पर ध्यान देना शुरूर करते हैं तो हो सकता कुछ कठ नहीं आएं जो अभी चर्चा करेंगे और भाव तक पहुंच सकते हैं यह पूछते हुए कि जो भी मैं विचार कर रहा हूं इसका प्रियोजन क्या है जब मैं आपने आपसे पूछता हूं तो भाव मुझे पास्ट है अगर भी चार भी नहीं पर नहीं दिख रहा तो कलतना शिल्ता के मुद्दे क्या हैं उस पे ध तो उन मुद्दों पर ध्यान दें तो पता लगए कि हमारी कल्पनाश्रिता इस मुद्दे पर है और दूसरे पर इस मुद्दे पर है और स्वान वहां से अपने विचार का पता चलता है यह हर एक बिंदू पर हमने क्या क्या विचार किया विचार से हम अपने भाव को देख तो हेसा है वैसा उसको देखना उसमें कुछ भी अपने करहने का प्रयास नहीं करनाय नहीं करनी है तो जैसा है वैसा देखना है तो यह ध्यान में आता है कि यह काम तो सरल है क्योंकि मैं अपनी ध्यान दे रहा हूं अपने ही भाव को देख रहा हूं भाव मुझे बने वे विचार मुझे चली रहा है तो सरल है कल्पना शीलता निजंतर चल रही है देखने की छमता हम तो निर्भाटर करता इसले महत्वब़ून भी है नेरह सवक दुक यह हो कि बाहर घतनाय हो रही है मुझसे बाहर घतनाय हो रही है सकांग मेरे स्किया चाहण हो रही है जी सुक्षी दुक्य मेरा होना हो यह हो जी उंखिता ह दुखणा किर दो निलयांसंद्रत सszक्रम बनेख किया है विल्कुल उसी पे ध्यान देज जहां पर शब घटित हो रहा है अगर पर थीक ध्यान देने तो वहां के लिए काम पर सकते हैं तो कल हम लोगों ने इस पर अभ्यास किया था, अगर इस अभ्यास को लेकर कि नहीं कोई प्रश्न हो, कोई नई बात ध्यान में आई हो, कोई उच्छुपता हो, तो हैंड रेज कर सकते हैं, उसको आपने बात कर सकते हैं। पहले तो फैमिली मेंटर आजाते हैं, फिर कॉलेज आते हैं, पर बीच में एक और अब्जव करा हैं, मैंने कि अन्नोन परसंस का एक चेप्टर बड़ा खोलता है, वो उसके पीछे क्या भाव है, उसमें ज़दा मेरे को ऐसा सर्मेन ऐसे लग रहा है कि वो जदा मेरे को परि और तो सारी मेरे को समझ हा रही है कि हाँ, फैमिली मेंटर भी हो संदाया, कॉलेज में भी हैं, अचर का भी खाब आजाते हैं और पीछे का भी पास्ट भी देख रही हूं, पर ये जो अन्नोन परसंस के साथ क्या भावार आपके अंदर, उसमें में वो चीज अबज़ करन स्पोर्स और ग्राउंड और ऐसा कुछ है, और बच्चे खेल रही हैं, आस पास ऐसा है, ये चीज़े कुछ, जबकि मेरे उनसे कोई रेलेशन भी नहीं हए, स्पोर्स मेरे फास तक भी नहीं है, पर ग्राउंड में बच्चे खेलते में जिसमें गल्ट जादा तर नतर आर चाहिए पर यह दो तेन से ऐसा माइन में आ रहा है कि ऐसा क्यों आ रहा है यह कल्पना में ऐसी सीज़ से क्यों आ रहे इस से जलाव थोड़ा सा टेंशन सा उसको देखेगे जाए अभी जो आपने बता आपने वह विचार वी चार थे ऐसा चल रहा है ना तो उसके पीछे भा आप इसमें कैसे आ रहे हैं? जी. ठीक है सर्माइ इसमें प्रेक्टिस करके देखती हूँ कि वो किस जीज का बाव आया है? हाँ, ठीक है. और विजे विचार उठा के उठाए है? ठीक है सर्माइ. इसको फोर्सफिली आ प्र्यास करें इसी विचार को लाकर फिर हमको देखना है. जय से वचार को भी है विचार को भी देख्कें कि प्रेक्टिस करने से झा सकता मैं तियों कि बिना अभ्यास के तो फिर चेतर बहुत सारे आ गिया कर खुलने लग जाती है. जब मैं उस चीज पर प्रैसर को पंटलर में उस चीज के बाड़े मिट्र द एक ज sı करही हूं कि पर पर सारी फूर मिलगें थो फ्यूज है पर conceived impressi कि नहीं गई जो परिशान ही यह वहां भी तो प्र쟁सानी का भाव उसको ही सब्राइब कि परल्ट के लsa प्रशानी बिए नमस्ते भी यहां कि जब सब कुछ हमें अपने अंदर ही ठीक करना है तो बाहर की परिस्थितियों पर करेक्टिव मेजर्स लेने का क्या मौटिवेशन हो सकता है कि बाहर तो सब कुछ जो हो रहा है हो यह रहा है लेकिन हम सब कुछ ठीक कर सकते हैं सिर्फ अपने मन को ठीक करके तो बाहर क्या कोई उपाए करने के लिए कोई कि मोटिवेशन फिर बचता है क्या इस पर थोड़ा समस्क्राइब हम अपने उपर जो होने वाला प्रभाव है उसको ठीक कर सकते हैं अपने उपर ध्यान देगा तो बाहर की ठीक हो जाएंगे असा नहीं है एक बार कि जो मैं प्रभावित हो रहा हूं उससे बाहर की सब्सक्राइब कर सकते हैं उसके बाहर की समस्क्राइब कर सकते हैं बने अंधर अराम सुनुशिटे करके सुफूर्वर करेंगे अभी क्या हु रहा है चार स्मब्सक्राइब कर His God अघी समय करें जाते हैं अकला दो हो परशंथ हम परशन और परशाशनी को पढ़ा लेडिप हम एपर आराम होता हैuchen तो हमारे साहथ बैठकर आराम पाता है इसे महतुकुर मानते हैं उस पर ही ध्यान देते हैं जब तक बाहर की चीजें कोई सुविधा हो शरीर है संवेधना मिल रही है में उसको ज्यादा महतुकुर मानने हैं इस चन्ड आपका ध्यान जहां भी है उसे देखते रहें भले वह बाहर की और क्यों नहों यह निर्णें बनाया रखें कि मुझे अपनी कल्पना श्रीटा को देखना है जब भी आपका ध्यान आपकी कल्पना श्रीटा की और लोटे उसे देखते रहें तो आपका रविचार महतोपून है तो आपका ध्यान ककलबन को जा इसे और इसे हमें तो आधे मांद भी यांखें भी है और हंखेंद लिय्ट हो फ़्काइघ बंद माझे हैं तो प्रश्री remote है मंचको पreं जा रहा है। इस ना हो सकता है कि अगर आंगे खुली हैं तो हम पिसी सुबदा को देख रहे जा रहा है यह हो सकता है तो अभी देखने हमारी प्रीयर्टी क्या है जिसके हमारी प्राइटी होती है मुधा दियां देते हुए एक बड़ हमारी प्राइटी बन जाए कि शोम में समझ भाव को सुनिश्चित करना है इस पर ध्यान देंगे इसमें एक गल्ती ही होती कि हम कई आपसे ही यूद करने लगते हैं तो अपने आपसे ही यूद करने लगते हैं तो अपने आपसे ही यूद करने लगते हैं तो अपने अपने आपसे ही यूद करने लगते हैं तो अपने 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 आपसे ही यूद करने लगते हैं तो माजन क्यों जाएगा नमस्ते सभीकों मैं जिसको मत्वपुर्ण मान रही हूँ उसके पीछे क्या है सुख्याशा वहां सुख्याशा बनी गी हमारी ठीक ठीक भया और ये पोछना है अभी भी ना संस्कार को मैं पकड नहीं पा रही हूँ तो क्या करूँ ये अभी बता सकेंगे उसके तो ऐसे बात करें हम ने बठाँ संस्कार को नहीं पकड़ पाते हैं क्योंकि अभी हम भाव को भी बारी की से नहीं देख पाते हैं पर अपना भाव अपने को इसने लगे तो हम इस भाव के साथ जो हमारा चिपकाव है उसको देख सकते हैं जैसे दूसरों से ध्यान पारकर संवान पाने का भाव है तो मने माना हुआ है कि दूसरा जब ऐसा ऐसा आचरन करता है मेरे साथ तो संवान है बागी सब को यह ध्यान न देकर मेरी ध्यान देता है ऐसे सर हिलाता है यह करता है यह सब संवान है हमने संवान हों कोई अर्थ दिया हुआ है यह हमारा अपना गहरा संसकार है मान देता है मान करद कुछ और भी वसकता है तो वहां पर हमको दिखाई देया कि हमारे अंदर सुख पाने का भाव बन रहा है या कुछ संसकार है जो बना हुए है यह सुख जो है वो बाहर से मिलने वाली वफ्तु यह हमारे संसकार है तो थोड़ा विश्लेशन करेंगे तो तुसमें इसकर्ज़ पहुच बाते हैं तो भाव में भी देखें कि ऐसाथ क्यों हो रहा है हमने क्या माना हुआ है वहां पर मतलब माननेता को पकड़ पाना या समझ पाना वही संसकार है यह कहें? हाँ वह माननेता ही हमारा समसकार है ओके हाँ हाँ ठीक है नमस्ते सभी को भईया मेरा यह थोड़ा अबजर्वेशन भी है और प्रश्ने भी है इसे अभी बात आई कि हमें जब भी आँख बन करते हैं कंटेंट और इमेजनेशन में हमारे को हमारे आसपास की चीज़ें जड़ा दिखाए देती है चाहे वो फैमिली हो चाहे कोलेज हो चाहे और भी सोसाइटी में हम जिन से मिल रहे हैं तो कभी-गभी ऐसे थौट्स आते हैं जो इन सब से कनेक्टेड नहीं है जो भी दिदी ने क्वेशन भी किया था तो कहीं भी ऐसा तो नहीं है कि हम जैसे पर एक्जामफल अभी आपने जो उन्होंने जो प्लेग्राउंड और उसमें लड़किया नजराती ज्यादा तो वो जो हैं यह इसा तो नहीं किसे कीसी अजोंकिसी कीघिवने का रहा हो और वो केल नहीं पायें बच्पन में या चोड़ा बड़े होके भी तो उस दिरह की जो चीजें हैं कहीं एंदर चली बायती है और वो फीट जब भी हम आग बंद करते हैं तयान देते हैं तो उस तरह के सीन्स या उस तरह की स्तिकियां हमें दिखाए देती हैं तो यह इस तरह से होता हुए है यह भी हो सकता है यह जिनको जिनके साथ हो रहा है वो देख पाएंगे जब अब्जर्वेशन शिडू करते हैं तो कभी-कभी बिल्कुल ऐसी चीजा आती है जिसके बारे जिवेशन चल रहा है जो कई बार हम दिन्चर्या में नहीं नोट कर पाते हैं ऐसे औस रुप हम नोट कर पाते हैं जिवेशन देना शुरू किया है तो हम नोट कर पाते हैं जान नहीं देते थे इसलिए हम नोट नहीं कर पाते हैं और जितना हम बारे किसे जान देता है उत जी बिया और अभी शीला दिदी ने भी एक क्वेश्चन को किया था तो उसी से मेरा क्वेश्चन भी बना था क्योंकि पहले जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरे को भी असा लगता था इस तरह के पहाव और विचार कि क्योंकि क्यों नहीं काम मैंना आप से क्वेश्चन भ कि जब हम काम तो भीतर ही करना हैं, लेकिन जब संबंध व्यवस्ता और सायस्थित्यों का भाव हमारे अंदर बनने लगता हैं, हम देखने लगते हैं उसको या उन चीजों का हमें एक्सपिरेंस ए अनुबह होने लगता हैं, तो उसमें कोई मोटिवेशन नहीं, और आपको स संबंध दिखता हैं, तो आप से होता है, व्यवस्ता दिखती हैं, तो उसके अकोर्डिंग आपका अक्टिविटी होता है, आपका व्यववार और कारे होता है, सायस्थित्यों का भाव होता है, हमें दिखता है, तो उसके अकोर्डिंग जो हमारा व्यववार कारे होना है, वो होता है इसमें अलग से कोई मोटिवेशन नहीं जब हम देख पाते हैं कि हमारा संबंध है हम अस्तितों में संप्रिक्त हैं और इकाईयां है इकाईयां आपस में संबंधित हैं क्योंकि उर्जावान है या जो भी आप जो हमने वो कंसे आप रखा है तो वो ऑटोमेटिक उसका बाई प्रोड़क्त है आपका व्यावार होर काती है उसके लिए कोई motivation एक्स्ट्रा मोटिवेशन की जरूत नहीं होता है हम सहाज होकर भावीदार होते हैं मलब वह होने लगता है हम करते नहीं होने लगता है जी जी बदब ऐसे तो देखे तो करते ही है क्योंकि निर एतो स् हधुपियों ही करना और क्या करेंगे चाहे है तो सदुक्यों करींगे का की ऑहन करेंगे और किछेव स criticism करेंगे उसमें जcky बदलती है नियाइधर्न सत्य की दरस्त्य आती है या करूना और छिस तरकी आती आती है तो उसकी वज़ए से आपके अंदर होने लगता तो इसमें काम भी करते हैं कि जैसा होना चाहिए तो इसमें कि जैसे तो लगे पड़े कि क्या खाना चाहिए तो मतलब जैसा करने कोशिश कर रहे हैं अच्छा यह सहज रूप में हो भी रहा है कल क्या में दही लें गया मार्केट में और सामने जली तल ला जाला था और मैंने फिर बिना सोचे समझे मेरे अंदर कोई भी मतलब बिना वि पता नहीं संस्कारों में है क्या है सुबह सुबह मैंने कह दे एक और जलेवी देदो तो उसे खाया अच्छा भी नहीं लगा बाद में कि फीलिंग अच्छी नहीं आई तो यहां पर यहां पर मैं यह जानना चाहता हूं कि जब 10 दिन से मैं लगा हुआ हूं अपने आपको अ अच्छी नहीं है तो इतन दिन जो आप अप्रेयास कर रहे हैं उसमें भी आपके अंदर आशा थो बनी वी थी कि जलेवी खाया जाए यह पको कॉड़े खाया जाए वट आपने इसको रोका हुआ था है आपने इसको हर तरह से रोका हुआ था तो समझ कर ऐसा कर रहे थे व तो क्यो नहीं खानी है और जले भी नहीं खानी है तो क्या खानी है दोनों पे तो निरने होना परएगा तक जले नहीं खानी है इसके लिए आपर कुछ सोचा प्सचांस कई बेचा लिया और वजन और बढ़ने देना है के प्राश declari पीलब अठरे देना हैं ubiqueteyud वजन को नहीं बढ़ने देना है, भारितियों होने देना है, आदिया देना है. तो तरहने के वताइं यह कि जब तक हम को यह न दिख जाए, कि मैं शरीर नहीं हूँ. शरीर के साथ हुआ शरीर मेरा साधन है. अब तक यह कष्णाया बनी रहते हैं. तो बहुत लंबा समय मेरे लगता है, कि मेरे को तो कई जनम देने पढ़ेंगे, इसको समझने के लिए. वो सबलता से बैठता नहीं है. ठीक ना, उससे भी परशाम में करते हैं. अब पहला जए कि दूब इसको बहुत संथ कि निकाल देंगे, आफ के ha-uga. कैक जो आखे है. तो उन्त वाच्छा है हुआं स्विकारा हमने काड के साथ मुझे काम करना है। कि यही है कि मैं पहली होजा पंदर के सम्मा सकता था, फैल जाता था. दो-तीन साल तो मैंने लोगों घ्यान दिया अब क्या है कि मैं ब्रसांती से सुनता हूं अपने अंदर ही रखता हूं तो इतना तो मेरे निदर चेंज आया कि हम इसे वो घ्यान नहीं देता हूं जल्दी इतना जैसे वाइड को भी वाइड पर परसान रहती थी अब भी मुश्कुरा रही सुनके वाइड को भी नहीं बोलता हूं कुछ भी ठीक है बढ़िया जब हम अभी तो हम स्वैम में बाहर की चीजे जो देखने की तरफ चल रहे है उसमें कुछ आईसी समवेदनाय दिखाई देती है जैसे कि हमने एक अड़ा एक्सिडेंट देखे रोड पे और वहां दो-तीन देख हो गई तो वो देखने के बाद जो मन में मन विचलित होता है जो विचार आते है कि भाई गारी हम भी चला रहे है कहीं आईसा तो नहीं कि अगला नंबर अपना ही लग जाए तो य यह जो विचार चल रहे है मन में तो उसको भी कंट्रोल करना है और दूसरा जो हेल्थ को लेके बात चल रही है कि मुझे सूगर है बीपी है तो उसके लिए जो हमको खाना खाना है क्या खाना है क्या खाना है क्या नहीं खाना है दवाया टाइम पे लेना है नहीं लेना है उसके साथ जो डॉक्टर्स बताते हैं तो वो तो खैर एक लियम की बात हो गई तो यह जो दिमाग में चल रहे हैं आउट साइड की चीजें यह अगर कंट्रोल कर पाते हैं तो हम ऐसा महसूस करते हैं कि हम स्वाइन को देख पा रहे हैं ऐसा फिलहाल अभी लग रहा है मुझ जरूरी है जरूरी है तो अगर हमने ध्यान नहीं दिया हमारा भी हो सकता है तो यह ठीक नहीं है उसके लिए यह भी तो देखना पड़ेगा कि जो स्पीड में हम पहले चल रहे थे होना तो एक अच्छी बात है लेकिन मन में डर की वज़े से नहीं सावधानी की वज़े से होना चाहिए ऐसा भी लग रहा है लखनाव कानपूर हाइवे पर लिखा हुआ है इनको जल्दी थी वह चले गए जी जी लिखा है तो ठीक बात है तो ऐसी घटना को देखते हैं त हमारा ध्यान तो जाता है तो अपना मुल्यांकन भी करेंगे कि हम सहज भाव से गाड़ी चला रहे है या आवेश्म गाड़ी चला रहे है कि हम ध्यान देते वे चला रहे हैं या हमारा ध्यान कहीं और है तो इसे अपना मुल्यांकन करने का उसर मिलता है कि हम सही चल रहे है लिखता है कि है हमें ले दूसरे के लिए अ हमारी गारी के अब यह जहड़ा करते चीтесь लगने से करते हैं वहां संबंद भाव है जी बैंक यू नमस्ते सभी को अच्छा जो टॉपिक है वह बहुत ही बढ़िया है वैसे तो अपना हर दीन ही बढ़िया रहता है लेकिन कुछ-कुछ बाते जो शुरू से आज चल रहे हैं वह एकदम ही मस्त है और इसमें यह जो हम जान गए अभी यू एच्व में आके 1, 2, 3 तक कि जो संबंद का भाव हम देख रहे हैं जैसे अभी अपने गाड़ी की बहावना है सभी तो यह तो बात जायज है भाया कि अगर हम ऐसा सोचेंगे तो कोई कुछ भी नहीं करेगा सभे भुमी गोपाल की और ऐसा बोलके सब अपने दर्वाज्य खुले रखेंगे सब अपनी भावना को उसमें भी ले लिया और समझो उसको कुछ मिल गया तो वह भी मेरा ही है मुझे मिला वह भी मेरा ही है तो इस तरह से चलेगा तो फिर यह प्रुत्वी पे काम कैसा चलेगा जीवाई प्रीज इस पर थोड़ा प दूसरे के भले के रहा हूं वह भले ही अपने शरीर के लिए अपने सेल्प के लिए सब कर रहा हूं लेकिन इसके साथ मेरी दूसरे के भी भलाई है तो बहुत अच्छी बात ही जाएगी है तो फिर यह जरृत क्यों पढ़ रही है अभी जो हम देख रहे हैं ने कॉंटरी देख रहे हैं जैसे पहले वो दिदी ने रष्फाल बताया कि मुझे भahlen लग रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि हो कुछ मुझे ऐसा करेंगा तो यह ऐसा क्यों होता है ओर्झान था लेकिन हम ने यह पाया कि जब हमने आग बंढ किया और नहीं बन किये, दोनों में कुछ अंतर नहीं है, कभी कर भी हम आखे खुली होती है, और हमारा ध्यान कही और होता है, तब हमको कोई दूसरा बुलता है, रहे भाई, क्या सोच रहा है तू, तो ये तो निरंतर अपने आप में चलते रहेगा ना, वया जी, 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 तो उ ँससे हमको क्या मतलब दिखान और बढ़ाना है, हमारी समझ और बढ़ाना है, हमारा जान और बढ़ाना है. तीनों ही, दियान भी और बढ़ना है, आपनी और समझ बढ़ानी है, जानने को पूरा करना है, एक लास्ट मैं पुछा हूँ, कि जो हम बच्पन से बने आ रहे हैं, जैसा मुझे बोला जाता है, कि हर एक आदमी को, हर आदमी के अपनी अपनी एक विशेष्टा होती है, वो तो पूरी कंटीनियों होते रहे हैं, उसको हम कितना में मोडना चाहे, समझे मुझे ऐसा हूं, बढ़ करने की मीरी आदत है, तो यह तो मैं कितना भी आखरी तक जाओंगा, तो भी वो तो मैं करता ही रहूंगा, जैनलूर नहीं है, जो बात करने की आदत है, उसके पीछे क करने के बाद करने के बाद करने के बाद करने के बात करने के बात करने लगते हैं दोनों ही तरह के घटना होते हैं तो हमें कितनी बात रखनी है क्यों रखनी है इस प्रकार रखने सब प्लियर हो जाता है तो ऐसा नहीं क्यों बनी रहेंगी अभी हम मानेताओं के धार पर पिर हमारे जीने का आचरन, वर जीने का सुरूप निशीस होता है, हमारे आचरन निशीस होता है, और उस आचरन की एक रुपता दिखाई देती है, समाज में परिवार में, हर वेक्ती समझ कर बोल रहा है, हर वेक्ती उतना ही बोल रहा है, इतना बोलने क्या हो सकता है, लेकि करने के आवशक्ता नहीं पड़ेगी अगर सभी ने ये सोचना चालो कर दिया उसके लिए को तो शिक्षा भी होगी यो काम करती रहेगी और अपने की एक बर सुन लेने से ध्यान चला गया उसको तो बार-बार ध्यान दे रहें तब ध्यान जा रहा है कि नहीं जी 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 वह देता हो ढ़ं देक्स हमाने की सब्सक्राइब वह इसको नहीं खाना है तो जरूर खायेगा आप जलीव की बात हुई तब मैं सोच पा रहा था कि वो जरू दोड़ेगा और जो हमें संत्रम पैदा कर देते हैं कि नहीं अपनी खाना तो भाव बदलता जाता है जैसे मैंने अटेक के बाद मैंने यह सब हैटी कि यह खाना एकदम बंद कर दिया उनके प्रती निर्मोही भी हो गया तो यह जो जो आंत्रिक बल कारे कर रहा है यह तीनों में अलग-अलग कैसे क्रियेट हो पाया है इसको मतला जाना चाहिए तीनों मतला फिर से को बताइए क्या तीनों कह रहे हैं एक चीज मैं रोक रखता हूँ कर यह खाना नहीं है मोटा हो जाओंगा दूसी चीज है कि मैंने उसको छोड़ रहा है आपनी खाना हो गया वह थीक नहीं है वह भारा आप आपको भाइदा करती है और तीनों में जो अंत्रिक बल कारी करता है हमारी इच्छा सक्षी के साथ वह कैसे क्लिए तो आपके मानने के धार पर ऐसा हो हो रहा है इसरे जैसा मांते हैं जाना अब इसलिए को यह उतना लेता है ऐना फिसे लिए और कुछ लेते हैं कि इतना नुक्सान है वो यह होती है कि हम स्वाद से सुखी होने जाते हैं तो जब तक हम स्वाद से सुखी होने जाते हैं तब तक इतनी सुविधा क्या शकता है उस वाद को पैदा करने के लिए वो निश्यत नहीं हो पाती क्योंकि स्वाद से सुखी होने जाएंगे और सुख तो निरंतर चाह तो उमको लगता है कि यह जो रोग है यह हमको दुख देगा उस्वाध हमको शुक्त दिय रहा था बटे रोग दुख दिय रहा है पिर दोनों की पारन करते हैं कि ठीक अब है इसका आपस में इसको तरह से बैठाओ ताकि उस्वाध भी मिलता रहे हो दुख भी नपैदा हो अप्यास करते हैं? यह नब यह मूर कैलकिलोटे हो जाते हैं. गड़ा भाग करते रहते हैं कि चाह करना चाहिए और लुए फोर्स है, मानता मानने की में ब्रदी करता रहता है, कि नहीं अब ऐसा नहीं होना चाहिए. तो साथ हमारा जो एक दर अच्छा सकती है, अपन को यह खाना नहीं चाहिए क्योंकि हम अब संत्रन की और बढ़ रहे हैं या यह रोक रखी और ऐसा हो जाएगा नुफ्टान और रोकना और चोड़ प्यागना और संत्रन पैदा करना तीन सिपिया है तीनों में आपने बहुत अच्छी बात करें कि हमारी मानताओं का ज हमको दिखाई दिल लगे कि आस सुखी नहीं होना दू εत्त है कि कौन सी चीज हमारे शरिक लिये कितनी ही मात्रा नी मात्रा में उपियोगी है वो स्वाद हमको बताता है बस इतना ही स्तरों है उससे सुखी होना ऐसा नहीं सुखी तो समझ सभाव से होना तो सूख का जो नि कि इंध्रन नहीं पाना है ड्यसigkeiten है वाध से मिलने वाला सुषित निरंतर नहीं हो सकता है जी बिलकुल बिलकुल टийक सवाचा ती मैं को झारा था न है कि शोई के शेरिंग से निकल कर आता हैं तो मैं सीदे मैं को देख रहा हूं मैं कि करपना शिल्टा को देख रहा हूं समेधना के माध्यम से नहीं तो हम बाहर की चीजों को पांच समेधना शब्द, स्पर्स, रूप, रस, गंध के माध्यम से देखने के अभ्याफ्त हैं इसलिए इन इसलिए हम मैं को भी समयद्नों के माध्यम से देखने का प्रयास करते हैं हम मैं के आकार रूप रंग आधी को देखने कोशिश करते हैं और हम जिशे महतुपूर मानते हैं उस पर ही ध्यान देते हैं इसे भी देखते रहें कि आप यानि मैं के आकार रूप रंग आधी को दे तो मैं कोई जडवस्टू हूं नहीं हमारा जो अभियास है पहले से वे जडवस्टों के रूप के अस्वादन करने का अभियास है। और हो सकते हैं, हमने कुछ पढ़ा हो, कुछ सुना हो, कुछ पहले से हमारी सुर्थी में हो, तो उसी धार पर हम एक बारे पूरी कल्पना बना लगते हैं, अब यह देखना नहीं है, यह मैं की कल्पना करना है, तो मैं ऐसा होता है, मैं के बारे हमने यह सुन रखा है, तो कु तो इसकी आउशक्ता नहीं है इतना जरूर अपने आपने नोट कर लें कि देखो फिर से हो रहा है कि मैं अपने को एक जड़ वस्तु की रूप में देखने का प्रयास कर रहा हूं इसके रूप रंग आधी को देखने का प्रयास कर रहा हूं तो अभी हमारा प्यास्तिस बात के लिए अगर स्केपपल में देखना है तो बस इसको ध्यान दे लें कि मुझे अपने कर्पना श्रीटा के और ध्यान देना है द्यान अपने आप लौट आएगा कि दूसरी तरह की चूप है तो पहली तरह की चूप बात हुई कि बाहर क्यों ध्यान जा रहा है बार बार अपने उपर ध्यान दे रहे हैं परन्तु बाहर कुछ आवाज आ रही है बाहर कुछ संभावना को घटना हो रही होगी वहीं पर ध्यान जा रहा है अपने उपर ध्य नहीं है तो अगर आप अपने भाव को देख नहीं पा रहें पर अपने विचार को देख सकते हैं तो विचार को देखने काम करें विचार के अधार को अपने भाव का निसक्रस निकाल सकते हैं जैसे अगर प्रतिस्पर्धा का विचार चल रहा है तो विरोद का भाव है दू सख़ाद में कयो जो रहा है कि मेरे अंदर को शुब आ जो मेरे जान दुब रहा है कि देखा दूंगा नहीं और जैन पर जो Corps कि दो चल रहा है कि तो JIM जहा चल रहा है कि शाज जीज घुचिज खाई जाती ऐड़ने का बहा आर जाती को उस यह जीद फाए सचल रहा है है most वालना तकुम करती द चलते हैं या हमेशन हो सकता है कि चल तो हमेशन रहे हैं कि अगर हमारा अधियास अब बाहर को जो हो इनी जा क्या कर रहा हूं मैं बहुत ब्लैंक सा दिख रहा है तो अभी क्यों कि हम्मारा भ्यास नहीं है अपने उपर ध्यान देने का इसलिए आप आप ना श्रीटा कभी-कभी चल रही है जबी चल तो हमेशा रही है हमारा ध्यान कभी-कभी जा रहा है अब अपने की काम छूट रहा है याद है की क्या काम देना एक या बोलना है कहां जाना है उसके लिए ना ये सोचने लगे अपन अपनी कर शीजा दो दें तो लगता है कि ध्यान रुक रुक कर जा रहा है है तो वह सब चला आपके बहुत अधर बहुत है इन दर उसको भी तो ध्यान दे ही रहते है तो यह यह चला यह कर लिंदर यह चल रहा फोर्सफुली देखने का प्रयास करते हैं, तो आपको heaviness feel हो सकता है, तो कि मुलता प्रतिक्रिया कर रहे हैं, जैसे यदि आपके सर में दर्द हो रहा है, इससे कारण यह हो सकता है कि आप अपने पुराने अभ्यास वर्ष आखों से कल्पनाशिता को देखने का प्रयास कर र तो इसमें जो करने काम है कि सजग रहें, अपनी कल्पनाशिता को देखते रहें, बस देखते रहें, फोर्स न करें, ज़िए ध्यान भठक भी जाए, तो भी कोई प्रतिक्रिया न करें, आखों से कल्पनाशिता को देखने का प्रयास करना तो ब्यार्थ है, तो बस हमको अ किसी प्रतिक्रिया के दुबारा सजग हो जाए अकल पना शिल्टा को देखते रहें तो यह कई बार होगा कि सिर में दर्द होन लगता है नीन लगती है इंफर्ट शुरू में यह भी हुआ कि जो नीन आती है ना इसको तो अस्वागत करें कि कई वर ऐसा हो सकता है कि हम बहु को भी नींद है उसकी थकावट है ना वह दूर होन लगता है आप सो जाते हैं सो भी जाए तो कोई बुरा ही नहीं है बस कॉलेज में ना सोई पब्लिक प्लेस में ना सोई बट रात के अदि आप अभ्यास कर रहे है उसको आपको नीन लगे बिल्कुत सो जाए तो गारी न कि शाव यह दो के लगे नियदे श् chlorine ऑघ-ब तो अडिया देते हैं वह दो नहीं हम को प्रीयर्टी सिज्गराने का प्रास करें तो ऐसी इसी इस्तिति बनेकी है अम बज देख लें के हाँ ध्याना फिह बाहर जा रहता है कि बात को लेकिया कोई प्रश्न तो हैं रेज कर सकते हैं अगर सिर में दर्द हो रहा है नीन आने लग रही है तो इन मुद्धो के तो ध्यान दे लिए लिए नमस्कार इजी ऑब्जेवेशन की क्रिया आप कह रहे हैं तो क्या हम अब्जेवेशन जैसे अपने का शब्द रूप सपर्श गंद इसके माध्यम से अभी तक कर रहे थे और अब उसको छोड़कर क्या हम इस समय अपने मन और बुद्धी को अब्जेव करने का प्रेथ में कि मन में क्या मन किस इंद्रियों के पास चिपका हुआ है और अभे नहीं नहीं हो साथ ही मन कहें या विद्धी कहें भी सो देखना है तो करना शेलता यानि जो हम नहीं चीजे क्रेट कर रहे हैं अंदर ही अंदर या कुछ नई मिर्चे सबस्ध मेरीह कर आधा मैं अधा ओक यह बात कर आई आउ इसगार प्रृट। तो यह कंटिनूर्स चला मतलब मैं जब आखी नवी तो तब मार खाया मैं उसके बाद क्या हुआ कि जब लिए परसान होता हूं पतानी यह मेरा गला सोचना है कि सही सोचना है आज भी जब ही मैं किसी से उलच जाता हूं या परिवार मैं मूह बुला लेता ऊंग्या हो जाता हूं तो ने खाने के पीखे भागता रहो और यह बढक demol़ आखाने के भागता हूं childish कि तो यह मेरी जानना चाहता हूं कि यह मेरी प्रैक्टिस कराई गई थी बच्पन से उसके उती वजए से है या यह ना समझी कि वजए से है देकर ना समझी तो है ही उस अकारण चाहे पास में हो या प्रजेंट में हो तो आप इसको अबजर्ब करिए कि जब आपके अंदर इस सेलेक्शन होता है कुछ खाना है तो आपके अंदर क्या भाव चलता है तो उस भूजन को लेने से या तो ऐसा होता होगा कि कुछ मालीची इस वह में परिशानी हुरी तनाव हो रहा है उससे ध्यान हट जाएगा यह सब इचीजे हम लोग करते हैं तो बाहर से कोई संवेदना लेकर अपने ध्यान उसरी ओर ले जाते हैं और आसा हो भी सकता है कि जब मीठा लेते हैं या कुछ ऐसी चीजे खाते हैं तो उसका शेर अब दो काफी नियुक्ता है आप यह लोगों से लेकिन अभी अभी कभी कभी नमें बटक जाता हूं जाता हूं मीठा गाता हूं तो जनरली के जब ज़्यादा तनाव में हो तो ने को मिलता हूं जो टाहूं लेगिन अभी भी ऐसे ही होता है मेरे साथ? आइ इनलेक्ट इस पर काफी रिसर्च भी हुआ है, अगर देखेंगेंना, जैसे व्यक्ति केलापन महसुत करता है, तनाओ महसुत करता है, तो एक अभ्यास ये भी होता है, आधिक शश्यदी भोजन लेता है. इसलों के भ 화iad होता है कि भोजन कम कर दें छोड देतें only agran report किला तब हमानते हैं थी तनाह होना टाहिद मेंगति ज्यादा भोजन लेता क्योंकि जिओ अछुर्काइम जो आप कहते हैं कि कल्पना शिल्ता कहीं और चली गई है तो कहां जाती है आपने कहा कि कल्पना शिल्ता हमेशा चलती रहती है तो फिर इसके वापस आने का क्यारत हुआ है कहां से वापस आई तो आपके अंदर दो प्रकार की चीजे चल रही है कल्पना शिल्ता जो की निरं मदारान के लिए आपके करपनाश queatarConga विचाथ की नदी के जैसी है कि जब आप इस करपनाशbles suppl Augen को इस प्रकाद देखते हैं कि मानों आप नदी कि लिप खड़ेPe मैं वाव इसे साफ साफ देख पाते हैं ब्लstyट वारा लेकिन जो आप नदी में पूछ जाते हैं तो यह नहीं तो यह थीटी नहीं देख पाते हैं कावी कभी तो बिल्कुल पर चल रही है हमारी आवेर्नेस कम हो गई है किसी विचार में बह गए गए और काफी देर बाद हो चाहिए कि मैं इस विचार साथ बह गया वर्क्शॉप कंड़क करते हुए कई बार हम लोग टेक आफ वर्ड का जो यूज करते हैं तो कोई एक बात हमने सुनी और हम टेक लगे दस मिनट पंद्रा मिनट बाद ध्याना है कि दिखुर चर्चा क्या हो रही है तो क्लास में ठाका हो रहा है तो हम लोट कराए तो यह जब हम इंट्राइक कर रहे होते हैं तो भी हम टेक आफ कर जाते हैं अपनी कल्पना शृताम यह होता है कि हम विचार साथ बह जात तो अगर हम उसको एक बार अपने अंदर यह भी देख लें कि अल्टिमेट लिए तो अपने विजार को देखना अवसाद बहना नहीं है तो लॉट आएंगे तो इसको देखने लगेंगे तो यह कुछ इसूज है जो आप साथियों से इचर्चा करते समय ध्यान में आया है उसको आपने लिस्ट किया गया है और अंदर अंदर से यानि कलपनाशक्ति से जो भाव निर्म भाव जो डेखते है और कलपना शक्ति के बारे में सजक रहते है उसके करण जो तो अंडर से जो सुख मिलाना है उसके लिए अपने को कलपने शक्ती के तरफ ध्यान देना पड़ेगा भाव देखना पड़ेगा और यह इस वेरी टीफिकल टास्क आइसा जिक्यूंकि अपने को उतना साधना रहते हैं जो सर्वसाधन आदमी है उसको उतनी साधना नहीं र ज azul रहे है ऊज़ो उसके कारण अपने को निराँतर सुख मिलेंगा यह काईसा एनिशार करेंगे और काईसा अपन देखेंगे कि मुझे निरांतर सुख मिल रहा वा को करन रहा है या को और से बारे में तोड़ा स्बसें करना ही नहीं तो बहुत सिंक्पल काम है थ्यां देना है बरबर तो यह जोड़ कि अपने ऑपर द्यान दे रहा हुँ तो बहुत संस इंपल काम है बरबर तो क्या है हमारे कुछ मानिता ऐसी बन गई है बाहर से कुछ कुछ पराप्त करें की होने का बहुत मुझे काम करंगे। अपने अधियान देंकर हम चीजों को देख पाया है सब्सक्राइब निन रर्व काम करुए रहा है दूसरे लग सकता है क्या कर रहे हैं इससे अच्छा को रफया करते कि कुछ ऐसा बहुत बहुत तो पूरा करना जरूरी है तो अभी तो नियांतर सुख नहीं दिखाई देगा स्वह में यह समझ ne कर देंग है कि लबदी क्या हो रही है कि एने बाहर से जो सुख मिल रहा हो वो सुविधा ैमेल रही है उस से जो मिलता है उनिरंतर नहीं मिलता और सवनिक खरी थाइज नहीं थे देर तक रहता है ङुछ सूचता है और कम्रह निरंतर देखद एंगत exclud slot तो निरंदर सुख मिलेंगा ऐसा हिन भाई सिर्फ ध्यान जाने से निरंदर सुख नहीं मिलेगा जब चीज़ा सपस्थ होंगी जब उपर क्रिया जागरत होगी तो मिलेगा ऐसा हो सकता है शुरू में तो आपकी परिशानी बढ़ जाए दुख बढ़ जाए कुछ घटनाओ नहीं को सब्सक्रशन दूख प्रशूर में हो चला है विए वनिश्या जी ने मिलेट सकते हैं तो मिलके प्रस्नों क्ले 17 जाए हो गया है ठीक रहेगा है कि कि आपके प्रश्णों से बात सुरू करते हैं बनिशा जी का हैं या पुछ देर से रहं भी है कि दो आपके प्रस्न लेते हैं पहले जी तो इस ही आज सत्र रोक लेते हैं तरह को चला है बहुत बहुत दन्यवाद नमस्तों